एक तो बात ये कहें थी कि हम लोग exercise एक और दो में एंग डो ken . बात को समझने का काम करवा और ऑस की सुख हमारा स्वहाव है या तो ये जो निरंतर सुख हम चाहते हैं if वो कैसे सुविचित होगा, अपने में सुविचित होगा, अपने सभाव में होगा या बाहर के प्रभाव से होगा, यह मुख्य प्रस्न है जिस पर हम लोग बात कर रहे हैं, साइज 1 में देखें और 2 में देखें तो, मुख्य लुख से कि साइज 1 में हम लोग इस बात को अपने में सुनिश्चित करने की तूछ अभी तक जो हम जादा पर समय माने रहते हैं वो ये माने रहते हैं कि सुख हमारा प्रभाव है और दो तरह से वो पाया जा सकता है एक तो अनुकूल संबेदना के आधारपन सुखी हो सकते हैं और दूसरा अनुकूल भाव पाकर कि इतना भी प्रयास करते हैं इजन्तर्टुकी होने का हम होली बाते हैं तो तूख जो है वो हम्मारा सुभाव है वो हम अपने में सुनिश्चित कर सकते हैं ये बात को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं अभ्याते हैं और इसको जो देखते हैं तो ये पता लगता है जो थान देंगे तो हम अपने कर्पना सिपस्टा को देख सकते हैं करत मैं अभर सर देखने हैं, तो अपने भाव के अढ़ार पर हम सुखी होते रहते हैं, इस बात को, स्टेप उन, नु मैं हम लग committed कि इस टेप चार्ण यह बात भी देखा कि जो भाव हमारे में चल रहा है उसका निर्ने तो मैं खुजी करता हूं बाहर की कोई घटना या कोई व्यक्ति अश्च कर सकता है लेकिन मैं अपने में क्या भाव बनांगा विचाश करूँगा इसका निर्ने तो मैं खुजी करता हूं ऑर यहभी हम लोगने देखा कि यह निर्ने करने का जो आधाल हूं वो हमारे में जो जो शुकृति बनी हुई है, जो माननेता बनी हुई है, जो माननेता बनी हुई है, जो माननेता है, उसके आधार पर हम अपने भाव विचार को तैय करते हैं, उसके आधार पर हम शुखी होते हैं, ये बात हम लोगों ने अभ्यास एक के स्टेप पास तक देखा। यह भी देखा कि जब हमारा संस्कार, हमारी माननेता समझ पर आधारित होती है, सही समझ पर आधारित होती है, तो हम सही भाव के प्रक्ष में, सहल भाव के प्रक्ष में मिलने लेते हैं और सुखे होते हैं। जब हमारी माननेता समझ पर आधारित नहीं है, तो हमारा भाव की चार निश्चित होगा, ऐसा हम नहीं कहता है अगर सही है मानिता, तो सही भाव होगा, सहज भाव होगा, सुखर भाव होगा अगर मानिता गलत है, तो गलत भाव होगा, अगर सहज भाव होगा, सुखर भाव होगा अब इचारा तर्फ हमारी चिती है कि हमने सही समझवाले काम को नहीं सुनिचित किया है, इसलिए हमारी मानिता सही समझ पर आधारत नहीं है, इसलिए अनिचिता बने है। तो अगर सही समझ हो जाए, तो हमारा भाव सही हो सकता है, हम सुखी हो ज़गते हैं, इस चंदी अगले चंदी हर चंदी, तो सही समझ के आदार पर सही भाव को सुचित करके हम अपने में निवलता सुखी रहते हैं, उसी के गरम में स्टेप 6 और 7 में हम लोगों ने यकाम कि कि इस बात को देखने का प्रयास किया कि कौन सा भाव हमारे लिए सहज है नियुकर देख संबन्त का या विरोध का विरस्था का या विरस्था का सहस्थितु का या संधस्था पर यह पाया कि अगर हम पर यह दिख जाए कि सम्मझ व्यस्तार सहस्थित का भाव हमारे लिए से अन्यथा नहीं है और हर्चन हम अपने में सम्मझ व्यस्तार सहस्थित का भाव सुनिशित कर सकते हैं तो हम हर्चन अपने में तुखी रह सकते हैं बाहर के स्थिति जाहें पेशी भी हो, अनुकूल हो या प्रतिकूल हो, तो यह बात हम लोगों ने देखा, उसमें स्थेप साथ में यह भी देखा कि अगर संबन वरस्ता और सहस्तित्त हमको समझ में आगा है, और यह दिख जाए कि अस्तित्त में ऐसा ही है, तो बहुत सहाज आज धन से हर्चन हमाले में संबंद वरस्ता और सहस्तित का भाव बना रह सकता है, और हम अपने में संगीत में रह सकते हैं, तो इस अर्च में देखें, तो हम संबंद वरस्ता और सहस्तित को समझ कर, संबंद वरस्ता और सहस्तित का भाव हर्चन अपने में बनाए रखते हुए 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 हु यह मुख्ठ काम हम लोग ने अब तक अभ्या सेख में किया है एक बार यह दिख जाए कि इस सुख हमारा सुभाव है और उसको हम अपने में जाज कर देख कर निशित कर लें तो मेरे सुख्य होने का काम को पूरा हो गया अब मेरी निर्भरता नहीं है बहार तुकी होने के लिए लेकिन मैंने बहार के साथ अपने संबंद को व्योस्था को देखा है, स्विकारा है इसलिए बैभाव के रूप में हम बहार संबंद पुर्वत व्योस्था को दोची है तो वो हमारे जीने का वैभाव है हमारी बाधयता नहीं, मैं बरसवर्था में जी रहा हूँ. वो सुखी होने के लिए नहीं जी रहा हूँ, सुखी होकर जी रहा हूँ. अभी तक क्या है, जब बहार से कुछ बानके सुखी होना है, तो उसके उपर निर्वर्था है, कि बहार अनुपुलता होगी, तो हम सुक्षि होंगे. एक बार हमको सही समझ के आधार पर, संबन्ध वरस्ता और सहस्तिते को समझने के आधार पर, उसका भाव सुनचित होने के आधार पर, हम अपने में हर्षन तुपी हैं. तो अब हमारी निर्भर्टा नहीं है सुखी होन कां जा कि उसको भोसता मेरे पड़ो सुब्सक्राभार करेंगे Judea कि ए उससे उधैζ रवार करेंगे का उससे और इस निले cleaning और वहस्ता में भागीदारी करेंगे उससे मानों का जो लक्या हो कुछे fulfillment तो यह जो परसपरता में जी रहें वो हमारे अपने में समझ पुरुवत भाव पुरुवत सुखी होने का एक्सप्रेशन है ना कि उस पर हमारी निर्भर्दा है तो वो जो मानिवी आचरन के संदर में हम लोग ने चर्टा किये थी तो यह जो चित्र बना हुआ है इसमें उपर जो एक्टिविटी अब दी सेल करता उसको देखें तो संबंद व्यवस्ता और सहस्ती तो हमको समझ में आ जाए बीवन में उसके आधार पर हमारी कल्पना सुन्ता चलने लगे बीटू चलने लगे हमारा भाव उचाज सही हो जाए इतना हो गया तो हम अपने में आलाम में हैं संदीत में हैं सुखी हैं और यह हमारा सुभाव है यह बाहर का प्रभाव में नहीं है तो हमने अपने सुभाव को समझ लिया हम अपने सुभाव में इस आधार पर हम हर्चन अपने में क्रिप्थ हैं अपने में सुखी है कर्ति-पुर्वा का बैभाव के रूप में बाहर वैवार कर रहे हैं कारी कर रहे हैं जब्रस्ता था में और दूसरे को भी सेष प्रकिती को भी संवरी के बनाता है। इसी तरह से जब हम भागिदारी करते हैं, पड़वार से लेका तुक। ग्राम और समाज और सब्जेगाद। तो हम अपने मानो लच के पूर्ति करते हैं। अइसा जीने को जब हम फैलाते हैं, तो उससे अखन समाज और सार्वं व्यूस्था बनती है। कि जो अखन समाज सार्वं व्यूस्था है, वो हमारा त्रैम में व्यूस्था होने का बेगाव है। तो इस अखर समार सार्वन दरुस्ता कोई स्वाराज के रूप में परचा नहीं है, और यह जो स्वाराज है, वो हमारे में जो स्वातंत्रता है, बुर्वत दीना है, अपने में जो सही समझ, सही भावितार का दीना है, उस स्वातंत्रता का अभियक्ति है, तो अगर अपने लिए काम देखेंगे, तो मुख्य काम जो है, वो स्वतंतिता को सुनिश्चित करना है। कि सुकषम्जिद्जी का स्रोफ बनते हैं व्यास्ता का स्रोफ बनते हैं उसको स्वराजी कहा है है तो इतनी बात को हम लोगों ने देखा हैं इस अभिवेक्थ होना है परिस परता में इसको अभ्यास दोर्में समझने के अपाफूसिक्टि कि शरीर के माध्यम से जो व्यक्त होना है, दूसरे मनुष्य के साथ जो व्यक्त होना है, तेस्ट प्रकिते के साथ जो व्यक्त होना है, उसको समझने का काम अभ्यास दो में करना है, तो अभ्यास दो के सारे स्टेप्स को देखेंगे, तो वो इस बात पर चर्चा है, इस बात है है हे यहीं है 20 ने को लड़ी को समझने का प्रयास में करने का अब्यास दो में हमारी अब्रश्कृता में होना और इतना काम हम लोग नहीं कि एक और प्रयास तो इसके साथ को बजमतो हम लोग बात करेंगे नमस्ते बिया। अमस्ते नमस्ते ये चार्ट निख्रा है ना मैं इंच्रा करलेती हूं भीकास इंच्रा कर लेति हूं बिकास इली फूंग्ली फूरिंटी रीए। शौरी आँदी आधी बीदी I'm audible ना भाया। ये from the chart what I am understanding is the purpose is to attain the full potential of going to the holistic development of the self that is understanding the universal human order participating, deciding so realization is my purpose realization is my purpose then expression outside is my current behavior is my is my current competency sorry to tell it is expression outside what I am doing now is my competency so from this competency to I have to attain that realization this is where I am if I have to understand the gap between my purpose and my competency my understanding is right Ganesh? Competency is outside or inside the self expression is happening inside also outside also some contradictions are happening there also that also I am able to see yeah so what we are first has to do with the state of the self okay so where do I put my samskar here the samskar is at the level of your assumption and if you look at this chart if you look at this activity number three and two three and two right yeah that contemplation and understanding there I have my acceptances about the reality okay about about the self-organization of that reality about which participates and the larger reality so that is where the state activity of this this two and three there is that assumption that samskar so I have some assumption about myself or my participation I have some assumption about the other person and about my samskar that is my and these two decides my feelings my desire contemplation our understanding is deciding my assumptions my desire no that is my desire it is activities at the level of two and three describing about how I look at something no and that is my assumption that is my samskar if it is based on understanding and contemplation then it will be a right samskar understanding I have just assumed it then it is not true but we have something there you know at the level of two and three we have some assumption about myself about the other these two together decides my relationship with the other unit for example if I assume that I am the body and the other is also a body this could be an assumption right and if I assume that my relationship with the other body is that of opposition Ganesha if you talk about Hindi it's better not Shri Lata Ji understand Hindi Hindi I can't talk I see I can I can see this is that I think हें तो हमको लगता है कि हम दोनों एक दूसरे के विरोद में हैं अगर कोई फिजिकल पैसियोधि है उसको उसको मैंने लिए यूजर कर लिया तो आपके लिए उपलब nat Phillamet नहीं होगा हमें तो हम दोनों पने ये माना कि मैं शरीर हूं आपके बारे यह मात कि पर यह पहचाना कि हम एक दुसरे के विरोद में है इसलिए हमारा जो डिजायर होता है वो विरोद का होता है टीक है बेए तो यह जो माननेता है हमारा है वह सम्सकार है ठीक है वो भी ठीक है इसलिए अगर हमको अपना भाव उचार को ठीक करना है तो हमारा जो माननेता है समसकार को टीक करना पड़ेगा. समशकार को टीक करने के लिए एक गुरू चाहिए, न? गुरू से इराद है उइसको अपने में काम करना है अपने में समज बनाना है. वो difficult हो रहा है बया. इतना ही करेंगे कि हमारे समज को चिख होने में सहयोग कर सकते. इह तो सही बात है जह उद्द्धहy हमको करना प्रकल में गुरू का जो उत्कार है वघ्यान की तरफ ध्यान दिला देता प्रकुराइब कर फिकर कर दो भी किसमा न रख समय आफे कि के अट सिजब घान ये कर दो गारें होगा इस तो अगर फिरुस कि के अट возможноर मर्ना ते सिंटे इस अटी से घड़ नगया कि मेर कि मिलतक देशना में नखेक कि इस अज़रन में वो इजुकेशन जैसे हम ज हम दे रहे हैं उसमें पर ठीचर ही गुरुफ है नहीं एक ब्रालाई थूस्रा ये पुरू लाएग है ये गाप मज में आती है बया implementation at the self level is becoming tough because of my sanskars only that also I am able to see where to correct is my question that means that means I am aware of what I am aware of what I am aware how to correct this and okay okay the guru's task is so that it is your attention जिलादे आपको तरफ, पोटिंचल है उसकी तरफ ध्यान दिलादे, अभी आवशकता हो तो जहां पर आप खाय हैं, नहीं पारे, तो फ़शपत पर ध्यान दिलादे, तो आपको देना पड़ेगा, काम थापको अपने पर करना पड़ेगा, उसके अलावा को उपाय नहीं है yes, yes, that also I realized yes, bhai thank you thank you yes, sir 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 जल्दी कर दूसरा अगर ऐसे चल रहे हैं अपने कर काम कर रहे हैं तो फिर हम को यह दिखना चाहिए कि जैसे हमको अपने संस्कार तर काम करने में बहुत समय लग रहा है आधा दूसरे लगद को भी लगेगा है तो दो बाते मैं कह रहा हूं उसमें, एक पर यह कह रहा हूं कि हमको अपने पर काम शुरू करते हैं, दूसरे को बदलने के हवड़ी ने करने चाहिए। अपने सब्सक्राइब कर दोदेशने के अपने सब्सक्राइब करते हैं, दूसरों को बदलने के हड़़ी नहीं है, तो इस वज़े से उनको कहीं जेलेसी या कई तरी की जो चीजे अंदर होती हैं, जो उनके मानेताओं के आधार पर हैं, कि जो एक पती से एस्पक्टेशन है या पिता से एस्पक्टेशन है, उस तरह की जो मानेताओं उनकी जो स्ट्रॉंग बनी हुई हैं, तो और समझना मुश्किल होता हैं, और वो पीडा में चल जाते हैं, मेरी हडबड़ी नहीं है कि वो समझे, लेकिन जो समझना चाहरे है हैं, उनके साथ इसी तरह की बातचित होती है या इसी तरह कारेक्रम बन रहा हैं? कि पूरा टाइम देखते हैं किसी को पीड़ा में हैं तो कहीं कहीं तो हमाइं तो कारण नहीं है आप उसका कर रहे हैं कि उनके संस्कार पुरन बदल जाए और नहीं बदल रहे अगर हम को इस संस्कार को बदलने में ताइम लगता ही है और आज के दिन जो उनके संस्कार हैं उसके तहाट वह इसको ठीक से मज्ञांकन नहीं कर पाएंगे है ना तो हम देरे रखते हम यह प्रेक्षा ही नहीं करते कि तुर्ण बदल जाए हम तो इस यह देरे का मतलब आप यह कह रहे हैं कि जो बटने का भाव है उसको छोड़ा स्लो किया जाए अगर उनको तकलिफ हो रही है हम अतिक यह कह रहे है कि हम को यह समझ में है कि हमारे संस्कार को बदलने में दूसरे संस्कार को बदलने के लिए को प्रयास नहीं कर रहा है हो जो जो देखेंगे आपके अक्टिविटी को तो म эксперимun कर दो दुछित कर पाएंगे के आफ से दुखी होंगे उग पिए उप संपढ़ के साथ उपने ही हैं tava ऑवwe यहां पर एक पॉइंट समझ में आया है क्योंकि पास्ट का जो कोई मेरा बिहेवियर है या पास्ट की कोई गटना है उनको वह रिलेट करके दुखी हो रहे हैं थोड़ा सा गहिए मुझे इस कारे में भी रखना पड़ेगा और जब तक उनकी समझ थोड़ी इस इसकी तैयार करने लगते हैं करना करते हैं हम आजेए कि मैं को इस्टिजूट कही ना कही रखते हैं तुम समझ आ रहा है वह भी बहुत आज करता है रोगों इसलिए हमको जो लाइन लेना है वो तरही है कि हमके समझने कफ्यास कर रहे है हुआ है उनका सम्मान बनाये रखना यह बहुत महत्पन बात है अभी बहुत बार क्या होता है कि हमको कोई चीज ठीक लग जाती है हमको कुछ समझ वाने लगता है तो हम दूसरे का अमुलियन अगर अगर हमारे में बास्तों में बदला होगा तो लोग खुद सीकारने लगेंगे तो प्रास्तों में नहीं होगा तो हम जबरिश्य के साथ करेंगे कि हमको सीकार हें वो शीकारते नहीं अभी मेरे पास जिसे ठोड़ा कॉलेज का भी काम का इतना नहीं है तो उस वज़े से मेरे पास समय काफी है जब से मैंने UHV1 किया है उसके बाद से मैं लगातार जो भी UHV किसे समझे तारिकरम हो रहे हैं उसमें वोलेंटरिंग कर रहा हूं तो साथ में एक भाव अंदर और इ होकर के लेकिन भाव यह भी बनता कि जित्ती सयोग में कर सको उतना करना चाहिए तो इसमें थोड़ा सा क्लेरेटी नहीं है कि पहले कंटेंप्लेशन अंडर्स्टेंडिंग और रिलाइजेशन के लिए उप्पे काम कर लें उसके बाद हम शेरिंग करें या साथ-साथ शेर अगर अगर अजया सिधा-सिधा होता नहीं है ना को दागीदारी करते हुए करिए हम लोग का जो यह है कि एक परतिसत लोगी सिधा-सिधा काम अपने के करता है और उनको भी अगर अभिवेक्ति में मिलती है तो थोड़े समय के राद करिशान हो जाए है ज्यादा तो लोगों के लिए तो यही सूट करता है कि वो भागीदारी करते हुए अपने पर काम जारी लगे तो हम लोग का एक्सपीरियोश है कि जो लोग भागीदारी करते हुए करते हैं वो उनमें ज्यादा गती दिखाई बड़ती है जिनोंने भागीदारी को न करके कि अपने पर सुतुरुप से काम करना ऐसा सोच कर करने गए उनमें से ज्यादा तर लोग कुछ समय के बाद जाते हैं, उनका प्रोसेस ही रुख जाता है, बट आप अगर डारेक्रम कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसको करना चाहिए, बट अभी हमारा जीना इतना क कुछ बाहर डिपेंडेंट है, कि अगर आप कारेक्रम कुछ नहीं लेंगे, भागीदारी नहीं करेंगे, तो आपका ध्यान भी इस पर बनानी रहता है, आप और कामों में वेस्ट हो जाते हैं, तो इसलिए अगर आप हमसे पूछेंगे कि सीजा काम करें, या भागीदारी करते हैं, तो कुछ दिन करके देखें, तो आपका ज्यान जोगर भशक में लगे तो भागीदारी पर आजाए, कि कम से कम इसकी भागीदारी करेंगे, तो इस पहान ही आपका बहुत साथ ज्यान इस पर बना रहे, बहुत clarity से आपने answer किया भीया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बस ये दोनों में ये तोड़ा देखना पड़ेगा, क्योंकि अभीवक्ति के साथ हमारी growth हो रही है, उसका हमें पता चलता है, हमारी checking भी होती है, लेकिन पूरी तरह से अभीवक्ति में लगते हैं, पूरी तरह से अभीवक्ति में अगर लग जाएं, तो अपनी स के ना, उसमें बेश में तो self development को रखे हैं, बट उसके साथ ये बागी दोनों को करेंगे तो वो भी आपके self development में सही होगी, बट सीधा-सीधा self development के लिए काम कर सकता है, तो बहुत अच्छी बात है करें, करके देखें उसको, करेंगे, और भागी दारी नहीं करेंगे, और सब कंप्लीट हो जागा self development, तो भागी दारी करेंगे, ऐसा बहुत लोग प्रियोग करके देखते हैं, फिर वो उसको continue नहीं कर पाते हैं, बट अगर आप continue का सकते हैं, तो उसको पहले कर लिए, फिर टीम डवलप्मेंट उसक काम करिएगा, कभी भी आपको लगे कि ने हमारा ध्यान इदो दरी बटक रहा है, तो फिर ये प्रोसेस यूसफुल है, कि कोई भागी दारी सार्थ तक भागी दारी ढून लीजे, भागी दारी करते हुए अपने पर काम करेंगे, बट काम अपने पर करना मुखे बात है, इसको छोड़ के करेंगे, तो बागी दारी में ठीक से नहीं कर पाएंगे, यहाँ पर जो चित्रन और चिंतन जो दोनों को लिखा हुआ डिजायर के साथ में, तो मैं इसको इससे समझ पा रहा हूं कि जो चित्रन है, डाट इस गाइड़ेड वाई, सेंसेशन, प्री कंडि सेंसेशन है, वो क्यावड नेचुरल एक्सेप्टेंस से गाइड़ेड होता है, ऐसा है क्या भी तो ऐसा है, लेकिन अल्टिमेट की हम लोग यह चाहते हैं, कि हमारा जो चित्रन है, वो चिंतन से ही गाइड हो, इसलिए और रहा है डैरो बना हुआ है, जिंतन से गाइड़ हो, इसका मतलब नेचुरल एक्सेप्टेंस से गाइड़ेड हो, लेकिन अभी जो पुराने संसकार है, इसमें मैं देख रहा हूं कि कंडिशनिंग पर तो काफी काम हो पा रहा है, लेकिन कुछ सेंसेशन ऐसे हैं, जो अभी भी चित्रन में हैं, और चिंतन से गाइड़ेड होता है, कुछ सेंस्वल प्लैजर की बात कर रहा हूं में, जो कि चित्रन में पुराने संसकारों की वज़े से आही जाते हैं, और उसको हम अगर चिंतन के आधार पर रोकते हैं, तो कहीं कई दमन जैसा तो नहीं है, बढ़ी प्रोसेस को पहले समझ लीजिए, जो चिंतन ल नंबर का जो बता है ना मैंने, तो वहां पर अगर आप कुछ और मान रखे हैं, तो चिंतन नहीं चलता, कुछ और ही चलता है ना, और उससे से चित्रन तय हो जाता है, जो नंबर और ती नंबर क्या, तो जो एक्टिविटीज की बात के ना हम लोग, सेर्स की च्छिविटी नंबर 2 है, पर अपर अपर हमेंसा अजुषटनि की आप अपो आपका उस. तो कोई और संस्कार एक्टिव हुआ तो वह चिंदन को चलने नहीं देता हो तो कुछ और ही चला लेता और उसी से चित्रन तह हो जाता है तो जो अभी अब ऑब से गाइड नहीं है वहांपर कुछ और चीजे हैं कि और एक अंडेस्टेंडिंग की जगहा पर बीनिद्र संस्कार और और शोड़े अंडेस्टेंडिंग प्लस ऑष्च चैनलिके शंड संसकार रहे हैं और तो और हम बनुद की है मैं एट जो भी और हम तो वहां जो भी उसके बारे संस्कार बना हुआ है वो और उसके आधार पर जो आपका लक्ष ते होता है है ना संबंध में वो वो दोनों गबड़ होता है इसलिए चित्रन गबड़ हो जाता है गया है तो उसकी दमन करने जरद नहीं है प्या किया करना सको ऊसको देखने के जिरद के की तखना है तो अगर आपका प्रप्रतित क्रिया मत वर टो देखते हैं तो आशवदन चाहन बरसिर देखते रहें तो आशवदन और चैन पर लिए थाको क्यें दोनमों कर दों करते करते 즉 पीज़कि आम कोई सपोर कर ने इसलों में संसकाराником रोत। वो हम निर्ले पुर्वत बनाएगा, बिश्चन ये दिखेगा कि ये किसी काम करने उस्थन चला वेगा, हमारी सहमत्य के बिना नहीं है, हमने सहमत्य दे रखे इसलिए है वो, तो जब हम देख लेंगे अपने भाव विचार को, उसके पीसे जो संस्कार है उसको, और ये भी कि ये सहज नहीं है तो हमारी जो समत्य देख उसके लिए उसके लिए उखतम हो गया हो, अब च्छिन हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा ये खतम हो जाएगा, कहीं-कहीं घयरे में अगर सहमत्य थोड़ी बहुत बनी हुई है, तो ही वो चल पा रहा है, एक्पक्री है, भी गवर्न हैं दोनों टेस्टिंग और सिवेक्टिंग लेकिन सपोर्ट कॉं कर रहा है तो हम लेकिन करते कि तुद आप जा रहें है और आप मुण नोट दिखता है कि अब्सक्राइब पर जाता है उन्दर जाते यह पहल्व की यह पांसो का है इसकी वेल्व अंदर बनी हुई है इसलिए वह इस थो कि अब अब जाद को अंधर वाले को स्ट्रीक करना है को भार आ पर श्रीक होने लगे करने लेकर इदेद अधिने सारे गहर बनेगे ना चे चार ठीक है यह मेरा गहर उसको हम पाचांद मानते है न घर थो ही मानता मेरा धर है यह कौन मानता है मैं मानता हूं कि धर मानता है यही चीज़ समंध में भी आती है कि मैं नहीं मान रखा कि मेरे मेरी बेटी है मेरी पत्नी है यह समंध में भी आती है है कि फिर कि य हूं कीवा टुक्ष कीटिती के लिए कुछ भी कर सकते हैं के हुई हमारे बच्चे को दर्हाने के लिए दूसरों का सोचन कर सकते हूं पे मेरा माननेता है और वह बच्चा नहीं की नहीं कर करेंगे प्रश्न होगा विच्छा करेंगे